पॉलिनेशन करवाने के बाद भी फ्रूट का साइज़ क्यों नहीं बढ़ रहा, ये प्रश्न हमारे एक व्यूअर ने पूछा है। तो आज सारे पॉसिबल रीजंस मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस छोटे से वीडियो में फटाफट, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो ये प्रश्न नए गार्डनर्स के मन में ख़ास तौर पर आता है। तो जब वो पॉलिनेशन करना सीख लेते हैं, पॉलिनेट कर देते हैं फ्लावर्स को, फीमेल फ्लावर्स को, तो फिर भी बहुत से फल जो हैं वो तो सड़ जाते हैं या उनका साइज़ नहीं बढ़ता तेज़ी से। तो इसका क्या कारण है? तो सबसे पहला कारण जो आजकल के मौसम के लिए रेलेवेंट है वो ये कि जैसे आजकल भीषण गर्मी पड़ रही है, तो इतनी भीषण गर्मी में प्लांट्स बस सरवाइव करने पर ज़ोर देते हैं, तो इसलिए जो फ्लावर्स हैं ज़्यादातर गिर जाते हैं और अगर वो कन्वर्ट हो भी जाएं सब्ज़ी में तो वो साइज़ उतना तेज़ी से नहीं बढ़ाते हैं। ये तो हो गई आज की बात जब टेम्परेचर 45 डिग्री तक पहुंच गया है। तो अब हम करते हैं जनरल बात कि मौसम भी ठीक है, टेम्परेचर सही है, फिर भी क्यों नहीं बढ़ रहा साइज़ पॉलिनेशन के बाद। तो उसमें सबसे पहला फैक्टर आता है कंटेनर्स का। तो जितना बड़ा कंटेनर आप लगाएंगे उतना अच्छा आपको साइज़ मिलेगा फ्रूट या सब्ज़ी का। छोटे कंटेनर्स में मिट्टी कम आती है। देखिए ये छोटे-छोटे से कंटेनर है, यहाँ पर देखिए ये मैंने एक भिंडी का पौधा लगा रखा है इस सीमेंट के गमले में। तो आप इस पौधे का साइज़ देख सकते हैं, इस पर भिंडी थी, मैंने अभी एक तोड़ ली, लेकिन उसका साइज़ काफ़ी छोटा था। अब इसी के मुकाबले में ये देखिए ये बड़ा सा ग्रो बैग है, तो इसमें आप इस पौधे की ग्रोथ देखिए कितने अच्छे से ये पौधा बड़ा है। इसी तरह ये भिंडी के पौधे भी बड़े से ग्रो बैग में लगे हैं और देखिए इनकी हाइट कहाँ तक है और हर रोज़ इसमें से भिंडियाँ तोड़ने को मुझे मिल रही हैं। तो कंटेनर का साइज़ भी बहुत मैटर करता है। तो कंटेनर छोटा होगा तो फल उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ेगा, कंटेनर बड़ा होगा तो उसको ज़्यादा पोषण मिलेगा, तो पौधा जो है उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी और उस पर जो फल और सब्जियां लगेंगी वो भी आपको बड़े साइज़ की मिलेंगी। तो इसी के साथ जुड़ी हुई बात है मिट्टी की। तो छोटे कंटेनर में मिट्टी कम आती है, बड़े कंटेनर में मिट्टी ज़्यादा आ जाती है, तो ज़्यादा पोषक तत्व अवेलेबल होते हैं प्लांट्स को। इसके साथ ही नेक्स्ट फैक्टर जो है वो है कि खाद कितनी है, पोषक तत्व कितने हैं मिट्टी में। तो अगर तो आप रेगुलर इंटरवल्स पर मिट्टी में खाद डालते रहेंगे तो बड़ी तेज़ी से आपको फ्रूट्स और vegetables का साइज़ मिलेगा बहुत अच्छा। लेकिन अगर मिट्टी अच्छी नहीं है, मिट्टी में पोषक तत्व नहीं है, तो ऑब्वियसली आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे।
अगला फैक्टर जो है वो ये है कि हमने पॉलिनेशन करवा दी लेकिन उस पर अटैक हो गया किसी इंसेक्ट का। बहुत सी इंसेक्ट्स हैं, एफिड्स हैं, फ्रूट फ्लाइज हैं, तो वो इन जब ये फल छोटा ही होता है उस पर अंडे देती हैं और वो अंडे में से लार्वा निकल के उस फ्रूट को ख़राब कर देता है, तो वो फल बढ़ता नहीं है, जल्दी ही गल सड़ जाता है। अब हमने मिट्टी भी अच्छी बना ली, कंटेनर बड़ा लगा दिया, तो एक और फैक्टर है जिसकी वजह से साइज़ सब्जियों या फलों का ज़्यादा नहीं बढ़ता, वो है पानी। तो कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जैसे ये खीरा है, तर है, तो टमाटर हैं, तो इनको बढ़ने के लिए खूब पानी चाहिए। तो अगर मिट्टी में पानी कम है तब इनका साइज़ बहुत अच्छा नहीं मिलेगा आपको। एक फैक्टर ये भी है कि जब हम Container gardening करते हैं तो उतनी बड़े साइज़ की सब्जियां और फल हमें मिल ही नहीं सकते गमले में, जित जो रिज़ल्ट्स हमें ज़मीन में मिलेंगे। ज़मीन में तो मिट्टी खूब होती है, जड़ों के लिए आसपास इतनी जगह होती है बढ़ने के लिए, लेकिन कंटेनर में तो सीमित मात्रा में मिट्टी है, पोषक तत्व भी सीमित मात्रा में, वही बात आ गई फिर तो कि इसलिए फिर वो साइज़ जो है वो इतना अच्छा नहीं मिलता। और एक और रीज़न है कि हमें फल छोटे मिलते हैं कि हम इन पर कोई भी स्प्रे वगैरह नहीं करते हैं। जो जनरली फल और सब्जियां उगाए जाते हैं उनमें केमिकल खाद डाली जाती है और भर भर के स्प्रे होते हैं। कई बार तो हम ये भी पढ़ते हैं कि हार्मोनल स्प्रे भी किए जाते हैं या इंजेक्शन्स दिए जाते हैं, तो फल और सब्जियों का साइज़ खूब बड़ा हो जाता है। लेकिन Container garden जो हम बनाते हैं घर पर, उसमें तो हम बिल्कुल ऑर्गेनिक खेती करते हैं, तो इसलिए भी हमें बहुत बड़ा साइज़ नहीं मिलता सब्जियों और फलों का। तो होप आपको ये सारी बातें अब समझ में आ गई होंगी, तो आप इस बात से डिस्करेज नहीं होंगे, थोड़ा धैर्य के साथ आप गार्डनिंग करेंगे और बिल्कुल ऑर्गेनिक फ्रेश सब्जियां खाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कर दीजिए और शेयर ज़रूर कर दीजिए, ताकि आपके और मित्र या रिलेटिव्स जो ये Container gardening करते हैं वो भी डिस्करेज ना हो जाएं कि फल इतनी जल्दी क्यों नहीं बढ़ रहे। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी और बहुत सी वीडियोस देखने के लिए, टिप्स जानने के लिए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।